नमस्कार दोस्तों तो आपको driving license बनाने के लिए सबसे पहले learning license बनाना होगा। learning license आप किस तरह से ऑनलाइन बना सकते हैं बिना RTO जाए, और learning license बना के आप ड्राइविंग कर सकते हैं। driving license बनाने के लिए सबसे पहले आपको लर्निंग बनाना पड़ेगा और learning license बनाने के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। आप ऑनलाइन भी लर्निंग बना सकते हैं और लर्निंग से आप ड्राइविंग कर सकते हैं। लर्निंग बनाने के वन मंथ बाद आप driving license के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सिक्स मंथ पहले आपको अप्लाई करना पड़ेगा, मतलब कि सिक्स मंथ तक वैलिड रहेगा। वन मंथ बाद और सिक्स मंथ पहले आपको अप्लाई करना पड़ेगा driving license के लिए, और वन मंथ से पहले आप driving license के लिए अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि इसमें वन मंथ बाद ही आप अप्लाई कर सकते हैं driving license के लिए और सिक्स मंथ पहले ही। तो आपको driving license बनाने के लिए सबसे पहले लर्निंग बनाना पड़ेगा और लर्निंग किस तरह से ऑनलाइन आप बना सकते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ। बिना कोई RTO जाए आप ऑनलाइन लर्निंग भी बना सकते हैं। तो मैं आपको मोबाइल स्क्रीन या डेस्कटॉप पे भी लर्निंग बना सकते हैं। ऑनलाइन किस प्रकार आपको बनाना है मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और उसमें आपको पूरा प्रैक्टिकली बता देता हूँ किस तरह से आपको लर्निंग के लिए अप्लाई करना है।
तो सबसे पहले दोस्तों आपको कोई सा भी आपका ब्राउज़र खोल लेना है। यहाँ पर मैं अपना क्रोम खोल लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रोम मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ आपको सर्च पे चले जाना है। सर्च पे यहाँ पे आपको परिवहन लिख देना है। परि, परिवहन लिखने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर देना है। पहली वेबसाइट मिल जाएगी Parivahan dot G O V dot in. तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जो फर्स्ट वेबसाइट खुलेगी यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ministry of road transport and highway करके यहाँ पे कुछ ऐसी वेबसाइट खुलेगी। Parivahan dot in G O V dot in की वेबसाइट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसी वेबसाइट होगी।
driving license बनाने के सबसे पहले आपको learner's license बनाना पड़ेगा। तो यहाँ learning license बनाने के लिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप दूसरी वेबसाइट खुल जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरी वेबसाइट खुल गई। यहाँ पे आपको आपका स्टेट सेलेक्ट करना है, मतलब आपको रखा राज्य सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस राज्य से। तो यहाँ पे हम मध्य प्रदेश से, तो हम मध्य प्रदेश सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे रिफ्रेश होगी, एक दूसरी वेबसाइट फिर खुलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसी होगी। तो यहाँ पे आपको स्किप या क्लोज कर देना है इसको। यहाँ पे मैं इसको स्किप कर देता हूँ। तो यहाँ पे लिखा है अप्लाई फॉर learner's license, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ अप्लाई फॉर learner's license. तो यहाँ पे बता रहा है क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट और क्या क्या प्रोसेस लगेगी। तो सबसे पहले आपको fees application detail, upload document, upload photo और सिग्नेचर लगेगी, फीस पेमेंट और वेरीफाई पेमेंट स्टेटस लगेगी और उसके बाद आपको रिसिप्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमने देख लिया। तो यहाँ पे हमको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक और वेबसाइट यहाँ पे लोड लेगी। यहाँ पे आपको आपका कैटेगरी चूज़ करना है कि आप किस कैटेगरी से आते हैं। तो हम जनरल से, आपको आपके हिसाब से चूज़ कर लेना है। आप एस टी, एस सी या ओ बी सी किस कैटेगरी से आते हैं। आपको चूज़ करने के बाद यहाँ पे सबमिट कर देना और पहला वेबसाइट कर देना है आपको select. Application does not hold any driving licence, मतलब आपके पास कोई लाइसेंस नहीं है। तो यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पे क्लिक करने के बाद एक और एक वेबसाइट लोड होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक वेबसाइट लोड हुई है। तो यहाँ पे मैं सबमिट व्यू आधार ऑथेंटिकेशन, मतलब हम आधार कार्ड से इसको ऑथेंटिकेशन करेंगे, आधार कार्ड से हम learner's license बनाएंगे। अगर आपको विदाउट आधार कार्ड बनाना है तो आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं विदाउट आधार कार्ड। पर हम अपने आधार कार्ड डॉक्यूमेंट को यहाँ पे लेंगे। तो यहाँ पे हम सबमिट कर देते हैं आधार कार्ड चूज़ करके पहली वाली चीज़ को। यहाँ पे एक ऐसा आएगा, सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है।
आपको लिखा हुआ कि मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए आपके आधार कार्ड से। तो यहाँ पे मैं क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टेट मेरा आ गया मध्य प्रदेश। यहाँ पे मेरा आधार कार्ड यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मेरा आधार कार्ड का जो है नंबर, मतलब मेरे जो आधार कार्ड का नंबर है वहाँ पे मुझे डालना है। मतलब आपको मोबाइल नेम नंबर नहीं, आपके आधार कार्ड पे जो नंबर रहता है फोर्टीन डिजिट का, वो नंबर यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना जो आधार कार्ड का नंबर है वो टाइप कर दिया, यहाँ पे जनरेट ओटीपी कर दिया। और जो भी मेरा मोबाइल नंबर इससे लिंक होगा, इस आधार कार्ड से जो भी मेरा नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा। तो ओटीपी मुझे यहाँ पे दर्ज कर देना है। तो यहाँ पे जो ओटीपी आया है मेरे मोबाइल नंबर पर यहाँ पे मैं दर्ज कर देता हूँ। तो ओटीपी दोस्तों मैंने यहाँ पे डाल दिया और ये जो थ्री कॉलम दिख रहे हैं आपको यहाँ पे तीनों पे टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिखा हुआ आ जाएगा कुछ ऐसा। तो यहाँ पे ऑथेंटिकेट लिखा हुआ है, तो ऑथेंटिकेट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे तीनों वेबसाइट को आपको चेक करने के बाद ऑथेंटिकेट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद जो भी मेरे आधार कार्ड पे जो भी डिटेल होगी और जो भी मेरी फ़ोटो अपलोड होगी आधार कार्ड पे, तो आधार कार्ड से मैचिंग पूरी डिटेल इसमें आ जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा डेट ऑफ बर्थ, नेम और मेरे फादर्स नेम और किस एड्रेस पे मैं रहता हूँ, मेरा आधार कार्ड से मैचिंग आ चुका है। तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे प्रोसेड लिखा हुआ है, आप अगर आपको कुछ एडिट करना है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, नहीं तो आपको प्रोसेड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे प्रोसेड पे क्लिक कर देता हूँ। प्रोसेड क्लिक क्लिक करने के बाद कुछ ऐसी एक और वेबसाइट रिलोड होगी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको आपका स्टेट जो है वो चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे मेरा मध्य प्रदेश है तो मैं मध्य प्रदेश चूज़ कर लेता हूँ। ये आधार कार्ड से जो भी आपकी डिटेल मैचिंग है वो पूरी डिटेल यहाँ पे आ चुकी है आधार कार्ड से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक RTO ऑफिस लिखा हुआ है, तो यहाँ RTO ऑफिस आपका चूज़ कर लेना है आपके एरिया का। तो यहाँ पे मैं अपना RTO ऑफिस मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया है, मेरा RTO ऑफिस है Indore RTO M P zero nine मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया है। यहाँ पे आपका पिन कोड आपका ऑटोमेटिक RTO के हिसाब से आ जाएगा। यहाँ पे आपको आपका जो नेम है और डेट ऑफ बर्थ है और आपके फादर्स नेम है, वहाँ पे आपके आधार कार्ड से मैचिंग आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो आप यहाँ पे टाइप करके भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा प्लेस ऑफ बर्थ मांग रहा है, तो प्लेस ऑफ बर्थ मतलब आपका जन्म कहाँ पे हुआ है, तो यहाँ पे मैं आप टाइप कर देता हूँ मेरा प्लेस ऑफ बर्थ। और नीचे मेरा यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांग रहा है। यहाँ पे आपके आधार कार्ड से जो भी मैचिंग डिटेल होगी वो सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी सारी डिटेल यहाँ पे आ चुकी है जो भी मेरे आधार कार्ड से मैचिंग है। यहाँ पे नीचे आपको आपका मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन दिख जाएगा, तो यहाँ पे मैं अपना जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके सामने एक इमरजेंसी मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन होगा, तो यहाँ पे आप अपना जो भी इमरजेंसी मोबाइल नंबर है आपके घर का किसी का भी इमरजेंसी मोबाइल नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक अपना इमरजेंसी मोबाइल नंबर भी डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन होगा, तो मैं यहाँ पे अपना जो मेल आईडी वो ईमेल आईडी यहाँ पे मैं अपना टाइप कर देता हूँ।
यहाँ पे आपको आपका एड्रेस डिटेल डाल देना है। तो यहाँ पे आपके मैचिंग एड्रेस से एड्रेस डिटेल आ जाएगा। अगर आपका सेम परमानेंट एड्रेस है तो आप यही रहने दीजिएगा आपके आधार कार्ड से। अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। अपने यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट आपका जो है चूज़ कर सकते हैं। आप विलेज में रहते हैं या टाउन में रहते हैं वो आप चेंज कर सकते हैं। और जो आपका एड्रेस है वो भी आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो मेरा एड्रेस सेम है तो मैं यहाँ पे रहने दूँगा। और यहाँ पे आपको नीचे पूछेगा कि आप एड्रेस पे कितने साल से रह रहे हैं, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कि मैं यहाँ पे कितने साल से इस एड्रेस पे रह रहा हूँ और कितने महीने हो गए मुझे इस एड्रेस पे, कितने साल और महीने हो गए। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। तो नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे लिखा होगा motorcycle without gear non transport M C W O G लिखा होगा। और यहाँ पे मोटरसाइकिल विद गियर, मतलब आपको अगर टू व्हीलर का बनाना है तो आप टू व्हीलर के लिए यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे आपका मोटरसाइकिल का बन जाएगा, मतलब जो साठ सीसी से ऊपर का है, मतलब टू व्हीलर, उसका यहाँ पे आपको जो driving license के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसका लर्निंग बन जाएगा। अगर आपको कार का अप्लाई करना है तो आप यहाँ पे लाइट मोटर पे क्लिक करके यहाँ पे कार का कर सकते हैं। एल एम वी लिखा हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आपका कार का हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं फोर व्हीलर का driving license ये दो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। ये मेरा टू व्हीलर और फोर व्हीलर है, मतलब जो मोटरसाइकिल विद गियर है वो टू व्हीलर का और लाइट मोटर व्हीकल मतलब होता है कि फोर व्हीलर का है। तो यहाँ पे मैंने दोनों सेलेक्ट कर लिया है, टू व्हीलर और फोर व्हीलर। आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, आपको टू व्हीलर का अप्लाई करना है या फोर व्हीलर का। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जो आपके हिसाब से आपको लर्निंग जिस जिस चीज़ का बनाना है वो बना सकते हैं। यहाँ पे सारे व्हीकल के दिए हुए हैं।
अगर आप किसी ड्राइविंग स्कूल से ट्रेंड है तो यहाँ पे आपको टिक कर देना है, अगर आप नहीं है तो इसे अनटिक ही रहने देना है। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है, अगर आपको आपके ऑर्गन डोनेट करने हैं तो यहाँ पे आपको यस कर देना, अगर आप नहीं करना चाहते तो यहाँ पे आप नो कर दीजिए। अगर बाई चांस आपका कभी एक्सीडेंट होता है, अगर आप अपने डेथ होते हैं तो आप यहाँ पे अपने ऑर्गन डोनेट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं करना हो तो आप नो पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे आपको नीचे लिखा है I hereby declare the best of my knowledge and believe the particular given above the are true, मतलब जो भी मैंने यहाँ पे डिटेल दी है बिल्कुल सही है, तो यहाँ पे आपको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे मैंने नो पे क्लिक कर दिया है क्योंकि मैं अपने ऑर्गन देना नहीं चाहता, और यहाँ पे आपने टिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपका नंबर का पूछा जाएगा कि आपका नंबर आपके पास ही है, तो यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। एक बार और एक विंडो पॉपअप होगा तो यहाँ पे मैं वापस से ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ओके पे क्लिक कर दिया है। उसके बाद एक और बार पूछा जाएगा कि आपने जो डाटा दिया वो सही है, तो एक बार और आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे एक और जो है न्यू पेज लोड होगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नया पेज लोड हुआ।
तो ये पेज लोड हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पे वापस से आपको ओके पे क्लिक कर देना है, पूछा जाएगा यहाँ पे जो आपने डिटेल डाला है सबमिटेड हो गई है सक्सेसफुली है। तो यहाँ पे आपकी सारी डिटेल जो आपने डाली है यहाँ पे सक्सेसफुली learning license के लिए आपका जो डिटेल है वो यहाँ पे सबमिट हो चुका है। और आपको driving license बनाने के लिए सबसे पहले लर्निंग ही बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे आपका लर्निंग का जो प्रोसेस है कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर देख सकते हैं, इसे आपको कॉपी करके रख लेना है। जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर होगा उसको आप कॉपी करके सेव कर लीजिए, या आप अपने एप्लीकेशन नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर में आपको आपके एप्लीकेशन नंबर से आप वहाँ पे चेक कर पाएंगे आपका कहाँ तक ये पहुँचा। उसके बाद हम नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा एप्लीकेशन नंबर है और ये हमारा रजिस्टर मोबाइल नंबर है। यहाँ पे मेरी हमारी डिटेल दी हुई है यहाँ पर। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो कुछ ऐसा एक पेज लोड होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें मेरा एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो एप्लीकेशन यहाँ पे जो लोड हुआ है वहाँ पे मेरी फ़ोटो है और डेट ऑफ बर्थ है। और ये हमारा जो फ़ीस पेमेंट है, मुझे हमें फ़ीस का जो पेमेंट है वो फ़ीस पेमेंट यहाँ पे करनी है। हमारा जो फ़ोटो जो है और सिग्नेचर है उसने हमारे आधार कार्ड से ले लिया है। तो यहाँ पे हमें फ़ीस पेमेंट यहाँ पे प्रोसेस कर देना है। तो यहाँ पे मैं प्रोसेस पे क्लिक कर देता हूँ क्योंकि हमें फ़ीस पेमेंट करनी है। तो एक और एक वेब पेज लोड होगा यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पे लोडिंग होगा, कुछ देर आपको वेट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा लोड हुआ है, हमें four twenty four point thirty four रखना है, मतलब चार सौ चौबीस रुपये यहाँ पे हमें पेमेंट करना है। टू व्हीलर और फोर व्हीलर के दोनों के learning license के हमें यहाँ पे पे करने हैं। तो यहाँ पे आप हमारा देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा नाम लिखा और मेरा RTO ऑफिस और मेरा स्टेट लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइट मोटर व्हीकल और मेरा एल एम वी ए का है और मोटरसाइकिल विद गियर का है, मतलब टू और फोर व्हीलर दोनों का यहाँ पे हम driving license जो हमें बनाना है उसके लिए लर्निंग हम के लिए अप्लाई कर दे दिया है। अब यहाँ पे हमें फ़ीस पेमेंट करना है। तो यहाँ पे हमें नीचे आ जाना है। यहाँ पे हमसे बैंक गेटवे ट्रेजरी पूछा जाएगा, तो यहाँ पे हमें इस पर क्लिक कर देना है। बैंक गेटवे पे यहाँ पे हमें सेलेक्ट पे क्लिक करना है। सेलेक्ट के पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे एस बी आई ई पे को चेक कर लेना है। तो हम एस बी आई ई पे को यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एस बी आई ई पे को यहाँ पे चूज़ कर लिया है और नीचे मेरा email address as it is रहेगा। उसके बाद जो यहाँ पे कोड दिया हुआ है एक्स डी आई, यहाँ पे आपको वहाँ पे टाइप कर देना है। एक कोड मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने as it is verification code यहाँ पे टाइप कर दिया है, जो मेरा वेरिफिकेशन कोड है। उसके बाद एस एम एस मेरे मोबाइल नंबर पे भी आ जाएगा। तो यहाँ पे मुझे पे नाउ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे एक और वेबसाइट खोली है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे डिटेल आ गई कि इतना आपको पैसा करना है। यहाँ पे मैं I agree with term and condition पे यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद प्रोसेस फॉर पेमेंट पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे प्रोसेस फॉर पेमेंट के लिए क्लिक कर दिया। यहाँ पे कुछ देर लोड लेगा।
उसके बाद यहाँ पे आप कुछ ऐसी वेबसाइट खुलेगी, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऐसा यहाँ पे एक वेबसाइट खुला हुआ है पेमेंट का। तो हम यूपीआई से पेमेंट करेंगे तो यहाँ पे आपको भीम यूपीआई भी दिख सकता है और आपको इंटरनेट बैंकिंग भी दिख जाएगी। तो यहाँ पे मैं अपना यूपीआई आईडी से पेमेंट करूँगा, अपना फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम किसी का भी यूपीआई यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इंटर यूपीआई आईडी पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्यूआर से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिख इंटर यूपीआई आईडी से पेमेंट करूँगा तो यहाँ पे मैं अपनी गूगल पे की यूपीआई आईडी डाल दूँगा यहाँ पे अपनी। और आप चाहें तो इंटरनेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं और आपके पेटीएम वॉलेट या किसी भी अन्य वॉलेट से आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे भीम यूपीआई पे वापस आ जाता हूँ और इंटर यूपीआई करके मैं यहाँ पे अपनी जो यूपीआई आईडी है वो यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपनी यूपीआई आईडी डाल चुका हूँ और यहाँ पे मेरा वैलिडेट भी हो गया है, ये मेरी यूपीआई आईडी है। और उसके बाद यहाँ पे आपको लिखा हुआ आ जाएगा यहाँ पे पे नाउ पे। तो यहाँ पे आपको जो क्लिक करना है पे नाउ पे क्लिक करना। तो यहाँ पे मैं पे नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद एक पेज लोड होगा यहाँ पर। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेड यहाँ पे लोड हो गया है। तो यहाँ पे मैंने जो अपनी यूपीआई आईडी डाली है उस मोबाइल पे, मतलब जिस चीज़ का मैंने यूपीआई आईडी डाली है उस यूपीआई आईडी पे मुझे एक पेमेंट गेटवे आएगा, तो मैं यहाँ पे पेमेंट कर देता हूँ। मैंने गूगल पे की आईडी डाली है तो मेरे गूगल पे ऐप में जो है उसका नोटिफिकेशन आएगा पेमेंट करने का, तो मैं यहाँ पे पेमेंट कर देता हूँ। आपको पेमेंट करने के बाद कुछ सेकंड आपको वेट करना है क्योंकि ये लोड होने में थोड़ा सा टाइम भी ले सकता है। तो यहाँ पे हम वेट कर लेते हैं कुछ देर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लोडिंग हो चुका है, मतलब मेरा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। तो मैंने पेमेंट कर दिया। तो एक और पेज यहाँ पे रिफ्रेश ले रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पेज लोड हुआ है, मेरा जो पेमेंट हो सक्सेसफुली हो चुका है। तो हम अपना जो रिसिप्ट है वो यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ पे जो बार कोड लिखा है यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इसको, जो फर्स्ट वाली वो मेरा सेलेक्ट कर लिया है मैंने, और जो सेम जो कोड ऊपर लिखा है वो कोड मुझे यहाँ पे टाइप कर देना है। तो यहाँ पे कोड टाइप कर देता हूँ। कोड टाइप करने के बाद यहाँ पे नीचे प्रिंट रिसिप्ट लिखा है, तो वहाँ पे मैं प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद एक और वेबसाइट यहाँ पे ओपन होगी।
वो आप दोस्तों देख सकते हैं हमारा ई रिसिप्ट है हमारे लाइसेंस का। हमने learning license के लिए जो ई रिसिप्ट हमने पेमेंट किया है वो ई रिसिप्ट यही है। तो आप चाहे तो यहाँ पे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, आप उसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। जो आपने सक्सेसफुल यहाँ पे पेमेंट किया है उसका ई रिसिप्ट है। तो यहाँ पे मैं डाउनलोड भी कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। तो दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे आपका एक लिंक आया होगा और आपके learning license का एक लिंक के साथ आपका एक एप्लीकेशन नंबर आया होगा। तो उस लिंक पे क्लिक करके आपको एप्लीकेशन नंबर डाल लेना है और आपका फुल जो डेट ऑफ बर्थ है वहाँ पे डाल देना है, टाइप कर देना है। तो वहाँ पे आप अपना लर्निंग डाउनलोड कर सकते हैं आपके नंबर से, ओटीपी और आपका जो ईमेल एड्रेस है, जो आपने ईमेल एड्रेस डाला होगा उस ईमेल एड्रेस पे भी आया होगा। तो वहाँ पे आप देख सकते हैं आपके ईमेल एड्रेस पर learning license का लिंक आया होगा, तो वहाँ पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर लीजिए।
आशा करते हैं आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक और कमेंट करके बता दीजिए अगर इसका आपको driving license किस तरह से ऑनलाइन अप्लाई करना है और उसका टेस्ट आपको स्लॉट बुकिंग कैसे करना है, इसके लिए आपको अगर वीडियो चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं इसके लिए डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूंगा। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
मुझको हुई न खबर।